Narayan Narayan and hi I am Seema and आप सबका Taruna Defence Academy चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है और एक बार फिर हम जो है वो टेस्ट सीरीज़ के साथ आप टेस्ट सीरीज़ को लेके आपके साथ जुड़ रहे हैं। तो आज की हमारी जो है टेस्ट सीरीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो आप सभी अपनी नोटबुक लेके बैठ जाइए और अपने आप को सभी टेस्ट कीजिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, कितने रॉन्ग होते हैं, ठीक है। और वीडियो को जो है वो एंड तक देखिए और लाइक और शेयर करना क्लास को ना भूलें, ठीक है। तो देखो हमारी आज की टेस्ट सीरीज़ का फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन जो है वो हमारा टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ थी? मैसूर में, भाग्यनगर में, श्रीरंगपट्टनम में या भावनगर में? तो टीपू सुल्तान की जो राजधानी थी वो थी आपकी ऑप्शन नंबर सी श्रीरंगपट्टनम में थी, ठीक है। कहाँ थी? श्रीरंगपट्टनम में, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन ये आपका जीके का सेक्शन है। जीके का सेकंड क्वेश्चन है आपका, अजंता चित्रकला में दर्शाया गया है मरणासन राजकुमारी को, माता और शिशु को, राजकीय जुलूस को या ये सभी। तो अजंता जो चित्रकला है उसके अंदर आपका मरणासन राजकुमारी को भी दर्शाया है, माता और शिशु को भी दर्शाया है, राजकीय जुलूस को, इन सभी को जो है आपकी अजंता जो चित्रकला है उसके अंदर आपका दर्शाया गया है, ठीक है। अब देखो next question number third, question number third है आपका, निम्न में से कौन पार्थिव ग्रह नहीं है कठोर सतह वाला? तो पार्थिव ग्रह कौन सा नहीं है? बुध, बृहस्पति, शुक्र और मंगल। तो सबसे पहली बात यह आती है कि पार्थिव ग्रह कौन से होते हैं? तो जो ग्रह सिलिकॉन, जो सिलिकेट जो चट्टानों या फिर धातुओं के बने होते हैं वो ग्रह आपके कौन से होते हैं? वो ग्रह आपके पार्थिव ग्रह होते हैं जो सिलिकेट चट्टानों या धातुओं के बने होते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर आपके क्या आते हैं? उसके अंदर आपके बुध, शुक्र, मंगल ये आते हैं। और जो बृहस्पति है वो आपका पार्थिव ग्रह के अंदर नहीं आता। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि बृहस्पति जो है वो आपका पार्थिव ग्रह नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number four, question number four में है, स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय वायुसेना के प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन थे? राकेश कुमार सिंह भदौरिया थे, निर्मलजीत सिंह थे, सुब्रतो मुखर्जी थे या आर डी कटारी थे? तो स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय वायुसेना जो है उसके जो आपके फर्स्ट भारतीय अध्यक्ष जो थे वो थे आपके Subroto Mukherjee. Option number C आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, सुब्रतो मुखर्जी, ठीक है। अब देखो next question number five, question number five है आपका पीओएस का विस्तारित रूप क्या है? Point office, post office service, point of sales, point post office scheme या पॉइंट ऑफ सर्विस। तो बताइए पीओएस जो है उसका विस्तारित रूप आपका क्या है?
तो पीओएस का जो विस्तारित रूप है वो है आपका पॉइंट ऑफ सेल्स। इसको क्या बोलते हैं? Point of sales. Option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पॉइंट ऑफ सेल्स। अब देखिए next question number six. Question number six है आपका, क्रिकेट पुरुष विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? बताइए, ऑस्ट्रेलिया में, भारत में, इंग्लैंड में या वेस्ट इंडीज में? तो क्रिकेट जो पुरुष विश्व कप है 2023, उसका जो आयोजन है वो आपका ना ही ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा, ना ही इंग्लैंड में किया जाएगा और ना ही वेस्ट इंडीज में किया जाएगा, वो आपका भारत में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि 2023 के अंदर जो क्रिकेट विश्व कप है उसका आयोजन कौन करेगा? भारत में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो question number seven. Question number seven आपका क्या कहता है, वर्ष 1969 में सेंट्रल बैंक ऑफ स्वीडन द्वारा किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की स्थापना की गई थी? अर्थशास्त्र में, साहित्य में, शांति में या चिकित्सा में? बताइए। 1969 के अंदर इसके अलग अलग हैं। महात्मा गांधी को नाइनटी, नाइनटीन थर्टी एट, थर्टी सेवन जो उसमें दिया गया था। तो 1969 में सेंट्रल बैंक ऑफ स्वीडन द्वारा किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की स्थापना की गई? तो उन्होंने जो है नोबेल 1969 अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार के रूप में उन्होंने अर्थशास्त्र के रूप में चुना सेंट्रल बैंक ऑफ स्वीडन द्वारा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की स्थापना की गई थी 1969 में। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय अर्थशास्त्र में कोर सेक्टर क्या है? बताइए कोर सेक्टर क्या है? सूती वस्त्र है, रेलवे है, सेवा क्षेत्र है या लौह इस्पात है? तो भारतीय अर्थव्यवस्था के अंदर जो कोर सेक्टर है वो है आपका लौह इस्पात। ठीक है, लेकिन इसके अंदर लौह इस्पात जो कोर सेक्टर है इसके अंदर आपका क्या क्या आएगा? इसके अंदर आपका कोयला, कच्चा तेल, उर्वरक, स्टील, पेट्रो रिफाइनिंग, बिजली और नेचुरल गैस, ये आठ जो तत्व हैं ये आपके किस में आते हैं? कोर सेक्टर के अंदर आते हैं। कौन से आठ तत्व? कोयला, कच्चा तेल, उर्वरक, स्टील, पेट्रो रिफाइनिंग, बिजली और नेचुरल गैस, ये सारे आपके कोर सेक्टर के अंदर आते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, लौह इस्पात। ठीक है, अब देखिए question number nine. Question number nine है आपका, ध्रुव क्या है? एक बहुउद्देशीय हेलीकॉप्टर, एक टैंक है, एक स्टील्थ फ्रिगेट है या सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। तो ध्रुव जो है वो आपका एक बहुउद्देशीय हेलीकॉप्टर है। क्या है? ऑप्शन नंबर ए बहुउद्देशीय हेलीकॉप्टर। ठीक है, अब देखो question number ten. Question number ten आपका क्या बोलता है? निम्न में से कौन सा एक स्थल अवरुद्ध देश है जिसे सर्पराज का देश कहा जाता है? नेपाल है, श्रीलंका है, भूटान है या चीन है? जिसे सर्पराज का देश कहा जाता है और स्थल अवरुद्ध देश, तो ऐसा देश आपका कौन सा है? ऐसा देश है आपका भूटान, जो कि स्थल अवरुद्ध देश है और जिसे सर्पराज का देश कहा जाता है। ठीक है, आ, और भूटान की जो राजधानी है वो आपकी क्या है? थिम्पू। ठीक है, भूटान की राजधानी क्या है? थिम्पू। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number eleven. Question number eleven आपका क्या बोलता है? विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? बताइए। विश्व मानवाधिकार दिवस एक अक्टूबर को, दस दिसंबर को, दो जनवरी को या दस फरवरी को। तो आपका विश्व मानवाधिकार दिवस जो है वो टेंथ दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दस दिसंबर। अब देखिए question number twelve. Question number twelve है आपका चतुर्थ स्तंभ फोर्थ एस्टेट शब्द निम्न में से किसे दर्शाता है? संसद को, न्यायपालिका को, कार्यपालिका को, प्रेस तथा समाचार पत्र को। जो चतुर्थ जो स्तंभ है वो आपका आ, वो आपका किसका? देखो जो विधायिका, कार्यपालिका और विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ये जो तीनों हैं ये तो आपके तीन स्तंभ हैं। तो चौथा स्तंभ जो है वो किसको दिया गया है? वो प, पत्रकारिता को, प्रेस और समाचार पत्र जो है इसको आपका चौथा स्तंभ दिया गया है। तीन स्तंभ किसको दिए गए हैं? विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को। और चौथा स्तंभ जो है वो पत्रकारिता को, प्रेस तथा समाचार पत्र को दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirteen. Question number thirteen आपका क्या बोलता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए। जेनेवा में, पेरिस में, वॉशिंगटन डीसी में या रोम में? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी जो फंड है उसका जो मुख्यालय है वो आपका वॉशिंगटन डीसी में है। Option number C Washington DC संयुक्त राज्य में है। ठीक है, वॉशिंगटन डीसी कहाँ है? संयुक्त राज्य। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से कौन सी रचना सुमित्रा नंदन पंत की है? बताइए सुमित्रा नंदन पंत की इनमें से कौन सी रचना है? ग्राम्या, पल्लव, चिदम्बरा, ये सभी। तो ग्राम्या, पल्लव, चिदम्बरा ये सारी की सारी आपकी सुमित्रा नंदन पंत की रचनाएँ हैं। कौन सी? ग्राम्या, पल्लव, चिदम्बरा ये सारी की सारी क्या है? सुमित्रा नंदन पंत की रचनाएँ हैं। ठीक है, अब देखो next question number fifteen. Question number fifteen है, बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जापान का, मोरक्को का, स्पेन का या कनाडा का? बताइए। बुल फाइटिंग बुल फाइटिंग जो है वो किसका जो है वो राष्ट्रीय खेल है? तो ये जो है आपका option number C, bull fighting जो है वो स्पेन का राष्ट्रीय खेल है। किसका है? स्पेन का। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो question number sixteen, question number sixteen आपके जीके के सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। अब हम जीएस के क्वेश्चंस पे आते हैं। अब सभी जो है वो अपनी जीएस की प्रिपरेशन देखिए कैसी है। तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपका क्या बोलता है, जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा दुगनी हो जाती है, तीन गुनी बढ़ जाती है, चौगुनी बढ़ जाती है या समान रहती है। तो जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा जो है वो क्या हो जाती है, चुगनी बढ़ जाती है, चौगुनी बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो next question number seventeen, seventeen number question है आपका, बहुत छोटे समय को के लिए किस घड़ी का प्रयोग किया जाता है? बताइए। कमानी घड़ी का, आणविक घड़ी घड़ी का, क्वार्टज घड़ी का या क्रिस्टल घड़ी का। तो बहुत छोटे समय को जो मापने के लिए जो है वो आपका आणविक घड़ी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका आणविक घड़ी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number eighteen, question number eighteen आपका क्या बोलता है, यदि किसी झील के तल से ऊपर आते बुलबुले के आयतन में वृद्धि होती है तो उस बुलबुले पर लगने वाला दाब कम होगा, बढ़ेगा, वही रहेगा या शून्य होगा। यदि किसी झील के तल से ऊपर आते बुलबुले के आयतन में वृद्धि होती है तो उस बुलबुले पर लगने वाला दाब जो है वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कम होगा। ठीक है, अब देखो question number nineteen, nineteen number question में क्या है, जब वाष्प द्रव में घनीभूत होता है तो यह ऊष्मा का अवशोषण करता है, यह ऊष्मा का निष्कासन करता है, इसका तापक्रम कम हो जाता है, इसका तापमान अधिक हो जाता है। तो जब वाष्प जो है वो द्रव में घनीभूत होता है तो उससे क्या होता है, यह वाष्प ऊष्मा का क्या करता है, यह ऊष्मा का निष्कासन करता है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यह ऊष्मा का निष्कासन करता है। ठीक है, अब देखो next question number twenty, question number twenty में क्या है, सबसे कम तरंग लंबाई वाली किरणें हैं एक्स किरणें, अल्फा किरणें, बीटा किरणें या गामा किरणें। तो सबसे कम तरंग लंबाई वाली जो किरणें हैं वो आपकी कौन सी किरणें होती हैं, सबसे कम तरंग वाली ना ही एक्स किरणें, ना ही अल्फा किरणें, ना ही बीटा किरणें, वो कौन सी किरणें होती हैं आपकी, गामा किरणें। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो नेक्स्ट Question number twenty one, twenty one number question में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी कांच पर प्रहार करती है? यहाँ पे आएगा निम्न में से कौन सी हेलोजन कांच पर प्रहार करती है। यहाँ पे क्या आएगा, निम्न में से कौन सी हेलोजन। तो बताइए क्लोरीन, आयोडीन, फ्लोरीन या ब्रोमीन। बताइए कौन सी जो हेलोजन है वो कांच पर प्रहार करती है। जो कांच पर प्रहार करती है वो हेलोजन है आपकी फ्लोरीन। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फ्लोरीन। आपको क्लियर दिख रहा है ना, ये देखो इसका आंसर है फ्लोरीन। ठीक है, अब देखो next question number twenty two. Question number twenty two है, वायुयानों के टायरों में भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? हीलियम का, नाइट्रोजन का, नियोन का या हाइड्रोजन का? तो वायुयानों के टायरों में भरने में जो आपका गैस का प्रयोग किया जाता है वो है आपका नाइट्रोजन। कौन सा है? नाइट्रोजन। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, नाइट्रोजन। ठीक है, नाइट्रोजन। अब देखो question number twenty three. Question number twenty three आपका क्या कहता है? ट्वेंटी थ्री देखो, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। तो बेरी बेरी जो रोग है वो आपका विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है। किसके कारण? विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है। अगर बी वन भी नहीं आए तो आप बी करेक्ट आंसर कर देना, और यदि बी वन भी आ जाए तो आप उसको भी करेक्ट कर देना। विटामिन, विटामिन बी वन की कमी के कारण आपका बेरी बेरी रोग होता है। ठीक है, अब देखो next question number twenty four. Question number twenty four में आपका क्या बोला जाता है? ट्वेंटी फोर में है नींबू में कौन सा अम्ल होता है? टार्ट्रिक होता है, ब्यूटेरिक होता है, साइट्रिक होता है या फॉर्मिक होता है? तो नींबू के अंदर, नींबू क्या है? एक खट्टा अम्ल है, तो खट्टा और क्या हो जाएगा? संतरा हो जाएगा। ठीक है, तो जो भी खट्टे जो अम्ल है उसके अंदर आपके साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नींबू नींबू में नहीं, जो भी आपका खट्टा अम्ल होता है उसके अंदर खट्टे जो पदार्थ होते हैं आपके, वो उसमें क्या पाए जाते हैं? साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। अब देखो next question number twenty five. Twenty five है आपका, निम्न में से कौन सा विरंजन का स्वरूप प्रदान करता है? लोहा, मैग्नीज, आयोडीन और क्लोरीन। तो जो क्लोरीन है वो विरंजन का स्वरूप प्रदान करता है, ना ही लोहा, ना ही मैग्नीज, ना ही आयोडीन। तो क्लोरीन जो विरंजन है, क्लोरीन जो है वो विरंजन का स्वरूप प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए next question number twenty six twenty six है आपका, आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक कौन है? जोसेफ लिस्टर हैं, एडवर्ड जेनर हैं, विलियम हार्वे हैं या लुई पाश्चर हैं? तो आधुनिक जो एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक हैं वो हैं आपके कौन आ, है? Option number A Joseph Lister, Edward Jenner, William Harvey या लुई पाश्चर। ठीक है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा जोसेफ लिस्टर। ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा जोसेफ लिस्टर। अब देखो next question, question number twenty seven. Twenty seven number question क्या बोलता है? बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरोध के लिए दिया जाता है? बताइए। मिजल्स, हेपेटाइटिस या पोलियो या टीबी, ट्यूबरकुलोसिस। तो बीसीजी की फुल फॉर्म बताइए सबसे पहले तो बीसीजी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो बीसीजी का टीका, बीसीजी की फुल फॉर्म होती है आपकी बेसिल्स बेसिल्स कैलमेट ग्वेरिन। ठीक है, तो ये जो टीका है वो आपका टीबी के लिए लगाया जाता है, ट्यूबरकुलोसिस। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number twenty eight. Twenty eight है, विटामिन ए का एक अच्छा स्रोत कौन सा है? आलू, गाजर, प्याज या मक्का? बताइए। तो विटामिन ए का सबसे अच्छा जो स्रोत है वो है आपका गाजर। ऑप्शन नंबर ए आपका, सॉरी बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गाजर। विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? गाजर। अब देखिए next question number twenty nine. Twenty nine number question है आपका, शाकाहारी व्यक्ति प्रोटीन कहाँ से प्राप्त करते हैं? दूध से, अनाजों से, दालों से या सब्जी से? तो शाकाहारी जो व्यक्ति है वो प्रोटीन आपके दालों से प्राप्त करते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दालों से। अब देखिए next question number thirty. Question number thirty है आपका, रक्त परिसंचरण की खोज किसने की? विलियम हार्वे में, हार्वे ने, रॉबर्ट कोच ने, चार्ल्स डार्विन ने या अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने? तो रक्त परिसंचरण की जो खोज है वो आपकी विलियम हार्वे ने की है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, विलियम हार्वे। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट, अब आपका जीके जीएस दोनों का सेक्शन कंप्लीट हो गया। अब हम बढ़ते हैं हमारी रीजनिंग की तरफ। देखो, निम्न में से कौन सा आरेख हाथी, ऊंट प्राणियों का सही प्रतिनिधित्व करता है? तो देखिए, हाथी और ऊँट दो अलग अलग जानवर हो गए ना, तो हाथी और ऊँट, ठीक है, हैं दोनों जानवर लेकिन दोनों अलग अलग। लेकिन एक बात बताइए, हाथी और ऊँट जो भी इस धरती पे सांस लेता है वो सभी क्या होते हैं, चाहे वो जानवर हो चाहे वो मनुष्य, सभी क्या है, वो प्राणी है। तो ये दोनों किसके अंदर आएँगे, प्राणी के अंदर आएँगे, लेकिन दोनों की जाति अलग अलग है, एक हाथी है एक ऊँट है, लेकिन है दोनों ही प्राणी। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number thirty two, thirty two number आपका क्या बोलता है, देखो निम्न आकृति में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी, बताइए। तो देखो इस पैटर्न को आपको समझना है कि ये पैटर्न आपको आ, क्या दे रहा है, ठीक है। तो हमें इस पैटर्न को फॉलो करना है। देखो सेवन की स्क्वायर आप फोर्टी नाइन करते हो, ट्वेंटी फाइव करते हो, फाइव की तो वन फोर्टी फोर नहीं बनेगा, ठीक है। सात पाँच पैंतीस उसकी नहीं, वो भी नहीं बन रहा। मतलब इसका एक ही तरीका हो सकता है। देखो हम ऐड करके देखते हैं, सेवन और फाइव कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। अगर हम ट्वेल्व की स्क्वायर करें तो हमारी क्या होती है, वन फोर्टी फोर। इसी तरह हम हमारा नेक्स्ट चेक कर लेते हैं, थ्री प्लस फोर कितना होता है, सेवन। सेवन की स्क्वायर आप करते हो तो आपका क्या होता है, फोर्टी नाइन। ठीक है, हमारे दो करेक्ट आ रहे हैं, मतलब आगे भी यही पैटर्न फॉलो होगा। तो अब हम आगे करते हैं, टू प्लस एट कितना, टेन, और टेन की स्क्वायर आपकी क्या हो जाएगी, हंड्रेड। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा हंड्रेड। ठीक है, अब देखो next question number thirty three. Thirty three के अंदर क्या है, टर्मिनेशन का कोड दे रखा है आपको one two three four five six seven one five eight six. तो मोशन के लिए कोड क्या होगा, तो देखो एम, मोशन के लिए एम जो है वो कितने नंबर पे, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार, तो चार तो सभी में है। अब देखो ओ, ओ का लास्ट से कितना है, एट, तो एट सेकंड आपका एट, तो ये दोनों तो कट हो गई। अब देखो टी का कोड देखिए, टी का वन, तो वन। अब देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टी का कोड आपका क्या दे रखा है, फाइव दे रखा है, लेकिन टी का कोड आपका क्या होगा, वन, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए next question number thirty four. Thirty four के अंदर आपका क्या है, दिए गए विकल्पों में से भिन्न शब्द को चुनिए, बताइए गाय, भैंस, बकरी और शेर, इनमें से अलग कौन सा है। तो गाय, भैंस और बकरी ये तीनों के तीनों पालतू जानवर हैं, लेकिन डी शेर जो है वो पालतू नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसमें से अलग हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए।
बिहार, पटना, झारखंड। तो बिहार का रिलेशन किससे है? पटना से। तो बिहार की राजधानी क्या है? पटना। तो झारखंड की राजधानी आपकी क्या हो जाएगी? रांची, जमशेदपुर, बोकारो या धनबाद। तो झारखंड की जो राजधानी है वो आपकी क्या हो जाएगी? रांची। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रांची। ठीक है, अब देखिए next question number thirty six. Question number thirty six है आपका, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है? Hundred, one zero one, one one ten या नाइन नाइन नाइन। तो आपको पता ही है तीन अंकों की सबसे छोटी आ, संख्या की बात आते ही आपकी क्या हो जाएगी? हंड्रेड। ना कि ये नहीं कर देना, ये तीन अंकों की आपकी सबसे बड़ी संख्या होगी, ना कि छोटी। तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगी आपकी? हंड्रेड। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए next question number thirty seven. Question number thirty seven के अंदर देखो हम ऐड करेंगे, यहीं पे ऐड कर लेते हैं हम, इसको लिखने की जरूरत नहीं है। देखो सबसे पहले फाइव है, फाइव आ गया, फिर जीरो है, जीरो है। अब दो पॉइंट के बाद दो संख्या, अब दो संख्या, इनको ले लेते हैं। तो फाइव और five ten, carry one, two और टू फोर और फाइव। ठीक है, अब देखिए इनको पॉइंट के बाद वाली संख्याओं को ऐड करते हैं। तो देखिए सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन और वन ट्वेल्व। तो देखिए ये किससे मैच हो रहा है आपका? Option number B. Try करिए आप यहीं पे, बल्कि ये मत करिए इनको सबको लिखिए उसके बाद, अगर लिखोगे करोगे तो बहुत टाइम वेस्ट होगा। आप यहीं इसको जो है वो ऐड करते जाइए और आपको करेक्ट आंसर मिल जाएगा। ठीक है, वैसे तो आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें, क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको पता है फाइव तक आने के बाद ऐसा कोई है ही नहीं, तीन संख्या के बाद चार संख्या के बाद पॉइंट है, तो ये तो यहीं पे ही कट हो गए। ठीक है, बचा कौन सा? बी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number thirty eight. Thirty eight number question देखो, A plus one upon A is equal to B है, तो आपको ये बताना है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसकी दोनों तरफ से स्क्वायर करेंगे। क्या करेंगे? स्क्वायर कर देंगे दोनों तरफ से, हमें स्क्वायर चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ए की स्क्वायर प्लस बी की square plus two A B हो जाएगा ना। तो ए की स्क्वायर प्लस बी की square plus two A B हो जाएगा, is equal to be की स्क्वायर। ए से ए कट गया, अब ए की square plus one upon A की स्क्वायर चाहिए आपको, तो बी की स्क्वायर ये टू कहाँ चला जाएगा, माइनस। अब कौन सा आंसर आपका मैच हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी, बी की स्क्वायर माइनस टू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, वर्ग का प्रत्येक कोण कितनी डिग्री होता है बताइए? थर्टी डिग्री का होता है, सिक्सटी डिग्री का, फोर्टी फाइव डिग्री का या नाइन्टी फाइव डिग्री, नाइन्टी डिग्री का। तो वर्ग स्क्वायर जो है उसका प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है आपका? नाइन्टी डिग्री का होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number forty, forty में क्या बोलता है, वन ईयर में कितने वर्ग डेकामीटर होते हैं? कितने वर्ग, ये देखो ये वन है, ये टेन है, ये हंड्रेड है, ये थाउजेंड है, ठीक है। तो वन ईयर में कितने वर्ग डेकामीटर होते हैं? तो वन ईयर के अंदर आपका वन वर्ग डेकामीटर होते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए next question number forty one, forty one देखिए ये tan ninety degree minus theta है, ये आपका साइन थीटा, ये कोस थीटा, ये सेक थीटा और ये कोट थीटा। तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा आपका क्या होता है, cot theta. Option number D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोट थीटा, ठीक है। अब देखो question number forty two, forty two देखिए x is equal to हम इसको लिख लेंगे fourteen fifty upon three six two five, ठीक है। अब देखो जिससे कटता है काट लो, पहले ट्वेंटी फाइव से कट कर दो इसको, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा कितना होता है वन ट्वेंटी फाइव, बच गया कितना ट्वेंटी कैरी बच गया टू हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव एट ज़ा टू हंड्रेड, ठीक है। अब ये देखिए ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, कितना बच गया इलेवन, यहाँ पे क्या आ गया वन वन टू, ठीक है। वन वन टू में डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव का तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, बच गया कितना ट्वेल्व, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब देखो अब किससे कट रहा है, तीन से भी नहीं कट रहा, पाँच से भी नहीं कट रहा, सात से भी नहीं कट रहा, तो देखो ट्वेंटी फिफ्टी एट किसका डबल होता है ट्वेंटी नाइन का, तो ट्वेंटी नाइन टू ज़ा फिफ्टी एट और ट्वेंटी नाइन फाइव ज़ा आपका कितना होता है। देखो यदि आप करते हो ट्वेंटी नाइन, देखो टू फाइव ज़ा हंड्रेड और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, वन फोर्टी फाइव, तो ट्वेंटी नाइन फाइव ज़ा कितना होता है वन फोर्टी फाइव, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा टू अपॉन फाइव, ठीक है। अब देखो अगला question, question number forty three, फोर्टी थ्री में आपको क्या बताना है, एटीन और थर्टी जो है उसका एच सी एफ बताना है, एटीन और थर्टी। तो देखिए ये किससे कट रहे, सिक्स से काट दो, छः तीन अठारह, सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स फाइव जा थर्टी। तो अब और कुछ कॉमन आ रहा है इसमें, कट सकते हैं, थ्री फाइव नहीं कट सकते, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्स। ठीक है, अब देखिए next question number forty four, देखो टू अपॉन सेवन का कितने प्रतिशत वन अपॉन थर्टी फाइव है, two upon one thirty five कितने प्रतिशत है, तो हम इसको किस तरह से लिखेंगे, one thirty five two upon seven into hundred, इसका पूछा है ना, तो हम इसको कैसे लिख देंगे, one upon thirty five into seven upon two into hundred लिख सकते हैं ना। तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ये कट हो गया फिफ्टी और फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, तो कितना परसेंट हो गया ये, ये हो गया आपका ten percent. Option number D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा टेन परसेंट। ठीक है, अब देखो next question number forty five, eight hundred की कोई मशीन सेवन परसेंट लॉस पे बेची जाती है तो वह कितने में बिकेगी। तो देखिए इसने कितने में बेची है, इसने सेवन परसेंट लॉस पे, मतलब नाइन्टी थ्री में, तो इसको कट किया। अब देखिए एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट नाइन नाइन ज़ा seventy two, seventy two plus two seventy four. Option number B correct answer हो जाएगा सेवन हंड्रेड फोर्टी फोर। ठीक है, अब देखिए next question number forty six, forty six number आपका क्या बोलता है कि देखो ट्वेंटी फाइव पारियों का औसत रन कितना है आपका पचास, एवरेज का क्वेश्चन है। तो देखो फिफ्टी फाइव फाइव ज़ा कितना होता है आपका one twenty five, twelve hundred fifty, उनमें से पहली दस, तो टेन पारियों का तो आपका कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा फोर फिफ्टी। ट्वेल्हवीं पारी से अंतिम पारी तक का, ट्वेल्हवीं पारी इसमें कितनी बच गई, फिफ्टीन बच गई, जिसमें से बारह से लेके और पच्चीस तक की, तो ये कितनी होगी आपकी फोर्टीन, फोर्टीन का आपका कितना है फिफ्टी टू, तो आपको पूछा कितना है इलेवनवीं पारी का, तो देखो फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, और फोर्टीन फाइव ज़ा seventy, seventy plus two seventy two. अब देखो इसको ऐड करेंगे, ऊपर ही लिख लेते हैं, इसमें से लेस करेंगे एट, फाइव और टू सेवन, सेवन और फोर इलेवन, टेन में से एट गया टू, फोर्टीन में से सेवन गए सेवन, अब देखो वन में से वन गया जीरो जीरो सेवेंटी टू, तो इलेवनवीं पारी का रन कितना हो जाएगा seventy two. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन देखिए हम इसको राइट डाउन कर लेते हैं, fifty six upon forty two is equal to root sixty four को आप क्या लिख सकते हो एट, इसका रूट हट जाएगा और यहाँ पे आपका रूट लग जाएगा एक्स। ये देखिए एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। तो देखिए root x is equal to six इस तरह से लिख सकते हो। अब इसका स्क्वायर करोगे रूट हटाने के लिए तो आपका क्या हो जाएगा, सिक्स का भी आपको स्क्वायर करना पड़ेगा, ये आपका क्या हो जाएगा thirty six. Option number D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number forty eight, कितने वर्षों में पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन तीन गुना हो जाएगा? ठीक है, कितने वर्षों में तीन गुना मतलब आपका सौ प्रिंसिपल अमाउंट है और कितना करना है उसको तीन गुना हो जाएगा, मतलब तीन सौ रुपये हो जाएगा। इसमें से दो सौ रुपये आपका क्या हो जाएगा, इंटरेस्ट हो जाएगा। अब हंड्रेड पे जब आप पाँच परसेंट इंटरेस्ट लगाओगे तो हर साल का कितना पाँच रुपये लगेगा, तो टू हंड्रेड आपका इंटरेस्ट हो गया जिसमें आप फाइव डिवाइड करोगे तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये कितने साल तक लगेगा, चालीस वर्षों तक। चालीस वर्षों तक आपका इंटरेस्ट लगेगा, तब ये जो है वो इसका तीन गुना होगा। ठीक है, अब देखिए next question number forty nine, A is equal to B upon three और B is equal to C upon two, तो ए सी, तो देखो आप इसको क्या लिख सकते हो, ए अपॉन ये बी यहाँ ले आओ तो वन अपॉन थ्री लिख सकते हो ना। अब देखो इसमें बी ये सी नीचे ले आओ, इसको लिख सकते हो वन अपॉन टू। ठीक है, एक चीज़ मैंने आपको बताई थी, आपको इस तरह से फाइंड आउट करना हो तो आप कैसे करोगे, ए रेशो बी और बी रेशो सी, तो आप इसको बी, इसको बी और बी और रेशो सी कर सकते हो ना। तो देखो हम यहाँ पे यही करेंगे, देखो वन रेशो थ्री और वन रेशो टू यही है ना। तो देखो वन थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे और थ्री टू जा सिक्स, तो अब आपका फोर्टी नाइन जो है उसका आंसर क्या आ जाएगा, ए और सी आपका क्या आ जाएगा वन और सिक्स। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वन और सिक्स। ठीक है, अब देखिए आ, इस टेस्ट सीरीज का last question, question number fifty. देखो यदि विजय दो घंटे में नौ किलोमीटर की दूरी तय करता है तो तीन किलोमीटर चलने में उसे कितने घंटे लगेंगे? यदि विजय दो घंटे में नौ किलोमीटर की दूरी तय करता है तो देखो नौ किलोमीटर की दूरी वो कितने घंटे में तय करता है, दो घंटे में। ठीक है, एक किलोमीटर की दूरी वो कितने घंटे में तय करेगा, टू बाय नाइन, और थर्टी किलोमीटर की दूरी वो कितने घंटे में करेगा, two upon nine into thirty. ठीक है, अब देखिए थ्री थ्री जा नाइन और थ्री टेन जा थर्टी। ठीक है, अब देखिए ट्वेंटी बाय थ्री, तो थ्री सिक्स या एटीन और इसमें आपका टू कैरी बच गया अपॉन रिमाइंडर बच गया आपका थ्री। तो ये देखिए सिक्स सही टू बाय थ्री, तो आपका ऑप्शन नंबर डी इतना घंटा उसको लगेगा। ठीक है, समझ में आया फिफ्टी क्वेश्चंस। अभी सारे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं और कितने क्वेश्चन आपके रॉन्ग हुए हैं। ठीक है, हम आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी, तो प्लीज़ आप सब लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, बाय।